नमस्ते। तो आज हम new moon की रीडिंग करने वाले हैं, ठीक है। आज की रात ये जो new moon स्टार्ट होने वाला है, तो ये क्या असर होगा आपके रिश्ते के ऊपर, इसका हम इस टॉपिक पर रीडिंग करने वाले हैं, ठीक है। और जिन लोगों ने सवेरे रीडिंग नहीं देखी उन लोगों के लिए हैप्पी दिवाली, क्योंकि सवेरे मैंने बोला था, फिर से एक बार हैप्पी दिवाली, खुश रहो, ठीक है। ठीक है, तो अब स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। आपको करना है फोकस हमेशा की तरह अपने पार्टनर के ऊपर। तो यहाँ पर गाइस मुझे सबसे पहले तो यही एनर्जी आ रही कि आपके पर्सन के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन तो आएगा, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन हमेशा ही एक New moon पर हो या फुल मून पर हो ट्रांसफॉर्मेशन आता है, क्योंकि ये मून की जो एनर्जी होती है हमारे इमोशंस से जुड़ी होती है, ठीक है। तो ट्रांसफॉर्मेशन तो आने वाला है आपके पर्सन के अंदर। और मुझे बहुत ज़्यादा ऐसे ही एनर्जी है कि आपके पर्सन इमोशनली बहुत ज़्यादा फील करेंगे आपके लिए, इमोशंस उनके हाई होने वाले हैं। वो सोचेंगे कि क्या कुछ खो दिया है उस इंसान ने आपसे दूर जाकर, जो आपसे दूरियां है ये इस इंसान से बर्दाश्त नहीं होगी। आपके पर्सन किसी दोस्त से गाइडेंस ले सकते हैं कि उनको क्या करना चाहिए। यहाँ पर नंबर एट बहुत खास हो सकता है, या कर्म, कुछ कर्मा से रिलेटेड हो सकता है, ठीक है। तो आपके पर्सन अपने किसी दोस्त के गाइडेंस ले सकते हैं आपके लिए कि उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। वो तड़प तो बहुत रहे हैं आपसे मिलने के लिए, और इस new moon में आपके पर्सन एक इमोशनली ब्रेकडाउन ऐसी हालत आपके पर्सन के होने वाली है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि आपके लिए भी कुछ ऑब्स्टेकल्स का सामना आपको करना पड़ सकता है इस रिश्ते को लेकर। हो सकता है कि ऐसा कुछ हो कि जो आप खुश ना हो वो सुनकर, कोई ऐसी बात पता चल सकती है या कुछ ऐसा पता चल सकता है आपको जिसके बाद आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। मतलब ऐसे एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि इंसान मुझे दिखाई दे रहा है कि बहुत सा माइंड गेम खेलता है, ठीक है। तो कोई छोटी मोटी बात ऐसी पता चल सकती है कि इसने तो ऐसा किया था, वैसा किया था, किसी दोस्त के थ्रू, किसी के भी थ्रू आपको पता चल सकता है और आप नाराज़ हो सकते हो। ऐसी भी कुछ एनर्जी यहाँ पर है गाइस, ठीक है। और एक तरफ इस इंसान ने देखो ट्रांसफॉर्मेशन तो इस इंसान के अंदर डेफिनेटली आने वाला है, लेकिन इसकी जो आदत है माइंड गेम खेलना, झूठ बोलना, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है गाइस, ये चलता ही रहेगा। हो सकता है बहुत ऐसी एनर्जी है कि आपके पर्सन ने झूठ बहुत बोला है आपके साथ, पास्ट में भी बोला है और आने वाले समय में भी ये इंसान झूठ बोल सकता है, बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो आपको थोड़ा अलर्ट रहना है। बहुत चांसेस है कि इंसान किसी एडिक्शन से घिरे हुए हो सकते हैं। अगर ये एक लड़का है, ठीक है, अगर आप एक लड़की देख रही हो और आपके पर्सन अगर एक लड़का है तो ये इंसान किसी एडिक्शन से घिरे हुए हैं और ये इनका एडिक्शन बढ़ सकता है।
आपको बहुत ज़्यादा मिस करेंगे, बहुत ज़्यादा, और आपको भूलने की कोशिश में वो इंसान उस एडिक्शन में ज़्यादा घिर सकते हैं। तो ये भी ये, यहाँ पर ना कुछ ऐसा ही दिखाई दे रहा है कि सैड, सैडनेस बहुत ज़्यादा आएगी इस इंसान के अंदर और आपको मिलने की चाहत वो खुद को रोक नहीं पाएंगे। हर किसी के साथ ये बात रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि या तो इस पर्सन के लिए ये सच हो सकता है या ये आपके लिए सच हो सकता है कि आप या तो आप ऐसी फैमिली से हो जहाँ पर अब हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा कि आपको बचपन में प्यार ही नहीं मिला, ठीक है, और आपके मन में एक आ, क्या होता है ना कि किसी ने आपको प्यार नहीं दिया, एक क्या बोलते हैं उसको कि हर किसी के प्रति एक नफ़रत जैसी, ठीक है, नफ़रत नहीं करते हो आप, लेकिन एक उदासी छाई है आपके मन में कि इस दुनिया में कोई किसी का नहीं होता है, ठीक है। अगर ऐसा आपके साथ नहीं हुआ है तो डेफिनेटली ये आपके पर्सन की एनर्जी है कि इस इंसान को बचपन में प्यार नहीं मिला है, क्योंकि इस इंसान के लाइफ में सारे रिश्ते ऐसे ही आए हैं, ठीक है। तो इसका विश्वास नहीं होता है, इसको लगता है कि आप भी ऐसा ही करोगे, आप भी आज तो बहुत प्यार करते हो, दिखाई देता है कि आपके आंखों में प्यार है, लेकिन उनको लगता है कि आखिरी में आप धोखा ही दोगे या आखिरी में आप उनको छोड़कर चले जाओगे। ऐसे बहुत सारे नेगेटिव ख्याल आपके पर्सन के मन में आ सकते हैं। नाराज़गी तो बहुत ज़्यादा रहने वाली है। हो सकता है कि ये इंसान आपको और किसी और को बहुत कंपेयर करे, ठीक है, वो कोई भी इंसान हो सकता है, वो कंपेयर कर सकते कि आप कैसे इंसान हो और वो दूसरा इंसान कैसा है, वो पता नहीं कौन है, दोस्त है कौन है, कंपेयर कर सकते हैं वो आपको किसी और के साथ, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान ऐसा भी सोचेगा कि आप जो चाहते थे वो इस इंसान ने किया नहीं, तो उस नाराज़गी को ख़त्म करने के लिए इंसान कुछ एक्शन ले सकते हैं गाइस। आने वाले समय में आप देखेंगे कि इस इंसान की तरफ से कोई एक्शन आपको मिलेगा, लेकिन बात यह है कि इस इंसान का रिश्तों पर ही विश्वास नहीं है, ठीक है। मैं ये नहीं कहती कि इस इंसान का आपके ऊपर विश्वास नहीं है, इस इंसान का आपके ऊपर विश्वास है, लेकिन रिश्तों पर विश्वास नहीं है। इसको लगता है कि कोई भी रिश्ता इतना ज़्यादा ये होता ही नहीं कि वो आखिरी तक साथ निभाए। इसको लगता है कि हर कोई साथ छोड़कर चला जाता है, हर कोई अपना होता ही नहीं है। इस इंसान को एक बचपन से एक पैटर्न चलता है इसके साथ, ऐसे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि आपके पर्सन को फ्रीडम चाहिए, ठीक है। वो इंसान हो सकता है कि उसको आदत है अपने मन की करने की, हर बात उसको अपने मन की करनी है। अगर आप रोक टोक करते हो तो इस इंसान को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आपके पर्सन के मन में ये ख्याल भी आएंगे कि उससे दूर हो तो रोक टोक नहीं है, ठीक है। अगर उसके पास चला जाऊंगा तो फिर वापस वही झगड़े, वापस वही रोक टोक, ऐसा भी ख्याल आपके पर्सन के मन में आने वाले हैं, जिससे आप सैड हो सकते हो। ऐसा ये पर्सन कुछ बर्ताव कर सकते हैं।
हो सकता है कि वो आपको ब्लेम करे, झगड़ा करे आपके साथ, ऐसा कुछ हो सकता है, लेकिन ठीक है, कुछ ना होने से तो झगड़ा ही सही, ठीक है। इसको पता है कि आपकी आंखों में जो प्यार है वो सच्चा प्यार है, लेकिन साथ निभाओगे कि नहीं, इसी विचार में आपके पर्सन हमेशा रहते हैं। वो इसके बारे में सोचते हैं तो फिर वो सैड फील करते हैं, उदास हो जाते हैं, फिर उनका मन नहीं करता है आगे बढ़ने के लिए, एक्शन लेने के लिए। ऐसे कुछ थॉट्स यहाँ पर हैं, ठीक है। ऐसा होगा कि आप दोनों की बात होगी, ठीक है, और फिर आप दोनों की जब बात होगी तो कुछ ना कुछ सोल्यूशन ज़रूर निकलेगा, ठीक है। डरने की बात नहीं है आपको, उल्टा ठीक है, ये इंसान अगर झगड़ा भी करेगा तो बात तो करेगा, ये आप पॉजिटिव ले सकते हो, ठीक है। नाराज़गी रह सकती है आपके भी मन में, इस इंसान के भी मन में, दोनों के मन में नाराज़गी रह सकती है, ठीक है। चिड़चिड़ाहट बढ़ सकती है आपकी भी, आप भी तो इंसान ही हो ना, तो फिर आप तक कब तक सहन करोगे आप हर बात, तो आपको भी थोड़ा गुस्सा आ सकता है गाइस। हील करने की आपको बहुत ज़रूरत है, आप कोशिश भी करोगे खुद को हील करने की, आप कोशिश करोगे खुद को पॉजिटिव और शांत रखने की, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान का जो दर्द है वो उसने कभी किसी के साथ शेयर नहीं किया है, उसकी भी उसको ज़रूरत थी, उसने उसको तकलीफ दी, ठीक है। तो ये जो दर्द है इसने कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं किया है, और ये दर्द जैसे कि सुराग बन गया है, बहुत तकलीफ होती है उसको, और फिर उस दर्द का लाइफ, उसके लाइफ में जो प्रॉब्लम है, उसके लाइफ में उसने जो कुछ भुगत लिया है, जो परेशानियां थी, उसका असर इस रिश्ते पर बहुत पड़ता है। तो आपके पर्सन की नाराज़गी, ये दुख, ये बढ़ते ही जाने वाला है। वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, उनके इमोशंस बहुत हाई रहेंगे, और फिर इसकी तकलीफ आपको होगी, ठीक है। ये इंसान जब गुस्सा करता है तो भुगतना आपको पड़ता है, ऐसा कुछ हालत मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो गाइस, चिड़चिड़ाहट तो इस इंसान के अंदर आएगी, आपको थोड़ा अलर्ट रहना है। आ, हो सकता है कि इस इंसान के खुद के ही बहुत पर्सनल प्रॉब्लम है, तो आपको थोड़ा शांत रहने की कोशिश करनी चाहिए, ठीक है। ये इंसान जो बात कर रहा है उसको करने दो, जो बोल रहा है उसको बोलने दो। मतलब ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि मैं आपको बुरा बोलने दो, मैं कह रही हूँ कि उसको जो बोलना है वो बोलने दो, ताकि वो अपनी ज़िंदगी की कुछ खास बातें आपके साथ शेयर करे, ठीक है। इस इंसान को पता है कि आप बहुत भोले हो, ठीक है। इस इंसान को पता है कि आपके जैसा प्यार कोई और कर ही नहीं सकता। बहुत प्यार किया था आपने, और वो प्यार, वो सब कुछ, वो जो भी फीलिंग्स हैं वो महसूस करेंगे। पास्ट में आपके साथ जो लम्हे बिताए हैं इस इंसान ने, वो सारी यादें इस इंसान को याद आने वाली है। बार बार वो रिपीट इनके माइंड में चलती जाएगी वो यादें। आपके पर्सन तो सोचेंगे कि इस रिश्ते का एक रिबर्थ होना चाहिए, इस रिश्ते की एक न्यू बिगनिंग होनी चाहिए, ताकि वो जो कुछ भी आपको समझा नहीं पाए या आपको बता नहीं पाए। कुछ ऐसी बातें हैं गाइस कि इंसान आपको बताना चाहते हैं लेकिन बता नहीं पाते हैं, ठीक है। ऐसी कुछ बातें हैं कि जो उन्होंने बहुत बार शेयर करने की कोशिश की लेकिन कोई ना कोई ऐसा प्रॉब्लम आया कि वो शेयर नहीं कर पाए आपके साथ, ठीक है। तो ये कोशिश वो कर सकते हैं कि आपके साथ कुछ बातें शेयर करनी है, आपको बताना है कि वो आपको क्या मानते हैं, क्या चाहते हैं, आपकी क्या जगह है उस इंसान के दिल में, वो किस तरह से आपको देखते हैं, वो हर चीज़ हर चीज़ वो आपको शेयर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा चांसेस है, वो आपका बुरा सोचते ही नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं टैरो से। सबसे पहला कार्ड है सेवन ऑफ कप्स। देखो गाइस, ये जो सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर आई है, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा, मैंने बोला था ना कि वो कंपेयर कर सकते हैं आपको किसी और के साथ, और वापस वही एनर्जी आई है कि आपके पर्सन बहुत इमोशनल रहने वाले हैं और वो आपको दूसरों के साथ कंपेयर करेंगे और उस इंसान को ये फील होगा कि आप ही सबसे बेस्ट हो, आपसे बेस्ट कोई और नहीं है। ये एनर्जी यहाँ पर भी आई है, ठीक है। New moon की एनर्जी है कि वो अब डिसीजन लेना चाहते हैं और वो जब डिसीजन लेंगे तो वो कंपेयर तो करेंगे। यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्स रिवर्स आया। मैंने बोला था ना कि इंसान हमेशा आपके साथ झूठ बोलता है, माइंड गेम खेलता है, तो ये इंसान इस एनर्जी से बाहर निकलने की कोशिश तो कर सकता है लेकिन इससे होगा नहीं, ठीक है। वो कोशिश करेगा कि वो आपके साथ झूठ ना बोले, वो कोशिश करेगा कि अब उसकी वजह से आपको कोई तकलीफ ना हो, ठीक है। कोशिश पूरी करेगा लेकिन होगा क्या इससे, तो नहीं होगा। वो कोई ना कोई झूठ बोल सकता है। और नंबर सेवन दो बार है, यहाँ पर भी नंबर सेवन है, यहाँ पर भी नंबर सेवन है। ये इंसान ना बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में रहता है हमेशा, लैक ऑफ क्लैरिटी, ठीक है, कोई डिसीजन नहीं ले पाता है। और क्या है, और टेन ऑफ वॉन्ड्स, बर्डन होगा, बहुत बर्डन होगा। जो कुछ भी उसने पास्ट में आपके साथ किया है उन बातों के लिए इस इंसान को बर्डन फील होने वाला है गाइस। उस इंसान को ऐसा फील होगा कि उसने जो भी किया वो गलत किया, वो ठीक नहीं किया। तो ये बात यहाँ पर दिखाई दे रही है कि आपके पर्सन को बर्डन बहुत होने वाला है, एक बोझ सा होगा उस इंसान को। और क्या है, और थ्री ऑफ पेंटाकल्स, देखो वो किसी से गाइडेंस ले सकता है। यहाँ पर भी ये एनर्जी आई थी ना, वो अपने किसी दोस्त से गाइडेंस ले गाइडेंस ले सकता है कि उनको अब आगे क्या करना चाहिए, आपकी तरफ जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, आपसे बात करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। ऐसे गाइडेंस वो अपने दोस्त के थ्रू ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर राशि कौन सी है, टोरस वर्गो कैप्रिकॉन है और कैंसर स्कॉर्पियो पाइसी है। यहाँ पर है लिब्रा एक्वेरियस जेमिनाई और यहाँ पर है एरीज लियो सैजिटेरियस।
ठीक है, और क्या है? अब eight of wands guys reverse आया है, एट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स आया है। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे आपसे बात करने की, लेकिन वो कर नहीं पाएंगे आज रात। उनको आज रात ऐसा फील होगा कि अभी कभी वो आपसे बात करे, आपको दिवाली की शुभकामनाएं दे, कुछ भी ऐसा कुछ ना कुछ फीलिंग्स इनके मन में आएंगी कि अभी कभी वो आपसे बात करें, लेकिन वो अपने आप के ऊपर कंट्रोल कर लेंगे, फिर वो आपसे बात नहीं करेंगे। ऐसा यहाँ पर एनर्जी है। उनके मन में थॉट्स बहुत आएंगे, मे बी वो कॉल भी डायल करे, वो भी वो मे बी वो मैसेज भी टाइप करे और फिर से डिलीट कर दे, ऐसा हो सकता है, क्योंकि बहुत इच्छाएं होंगी उनकी कि तुरंत आज, आज के आज, क्योंकि दिवाली का दिन है, ठीक है, तो इनको लगेगा कि उसको कुछ और नहीं तो हैप्पी दिवाली ही कह दूँ, ठीक है, ऐसे मन में ख्याल आएंगे, लेकिन वो नहीं कर पाएंगे। हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर तो यही एनर्जी आई है कि आपके पर्सन बात करने की कोशिश आज रात ज़रूर करेंगे, लेकिन वो कर नहीं पाएंगे, ठीक है। और दी टावर, मुझे देखो मैंने यहाँ पर भी क्या बोला था कि कुछ ऐसा होगा जिससे बहुत सैडनेस इस रिश्ते में आ सकती है। दी टावर की एनर्जी यहाँ पर आई है। मैंने बोला था ना कि कुछ ऐसा होगा कि जो आपको दुख दे सकता है, ठीक है। अचानक से आपको कुछ ऐसा पता चल सकता है इस इंसान के बारे में जो आपको बहुत दुख दे इस New moon में, ठीक है। ऐसा कुछ हो सकता है कि या तो आप दोनों को ऐसा फील हो सकता है कि इस, इस रिश्ते में कुछ बचा भी नहीं है, कुछ ना कुछ ऐसा बहुत सैड और बहुत ज़्यादा आपके पर्सन, अ, इमोशनली हाई रहने वाले हैं और बहुत ज़्यादा, अम, इमोशनली ब्रेकडाउन रहेंगे आपके पर्सन, और उनको ना खुद को ही हील करना मुश्किल हो जाएगा। जो कुछ भी पास्ट की एनर्जी हुई है, द टावर की एनर्जी जो यहाँ पर आई है, तो हो सकता है कि आप दोनों के बीच में बहुत बुरी तरह से ब्रेकअप हुआ है, ठीक है। और इस New moon पर वो जो पास्ट की एनर्जी है उसका असर पड़ेगा और इस New moon का असर आपके रिश्ते पर पड़ेगा, तो कुछ तकलीफ़ों का सामना आपको करना पड़ सकता है, कुछ वाद विवाद हो सकते हैं, कुछ परेशानी हो सकती है, जिसके बाद आप और ज़्यादा आपको लगेगा कि अरे क्या हो रहा है ये आपके साथ, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर आई है गाइस। दी टावर को हम क्लैरिफाई भी करेंगे, ठीक है। Okay, the moon, the tower को जब हमने क्लैरिफाई किया तो यहाँ पर है दी मून। जो पास्ट में आप दोनों के बीच में झगड़े हुए हैं किसी तीसरे की वजह से, वो आपके पर्सन, उसकी वजह से आपके पर्सन बहुत डिप्रेस सा फील करेंगे। अगर कोई थर्ड पार्टी है, हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, ठीक है, लेकिन अगर आपके रिश्ते में कोई थर्ड पार्टी है और उसकी वजह से अगर झगड़े हुए हैं आप दोनों के बीच में, तो ये इसका इफेक्ट इस रिश्ते पर अभी भी होगा।
दी मून की एनर्जी क्या बता रही है कि कोई तीसरा है जो नहीं चाहता है कि आपका रिश्ता ठीक से चले, कोई तो तीसरा पर्सन है जो नहीं चाहता है कि आप खुश रहे दोनों। ऊपर से टेंशन और ऊपर से इमोशंस, ये डबल टेंशन यहाँ पर होते हुए दिखाई दे रहा है गाइस। लेकिन एक पॉजिटिव बात क्या है इसमें कि ये पर्सन अपने आप को रोक नहीं पाएगा। ये भले ही ख़राब मूड में ही सही, लेकिन आपसे बात करेगा आने वाले समय में। आज रात तो ये खुद करना चाहते हैं, आज रात ही, लेकिन नहीं कर पाएंगे वो। लेकिन आने वाले समय में इंसान आपको खुद बात करेंगे आपसे और जो कुछ भी है वो बताएंगे आपको, और वो आपसे राय भी ले सकते हैं कि तू ही बता आप क्या करें। और दी मून की एनर्जी है तो आपके पर्सन आज रात तो बहुत ही ज़्यादा सैड रहने वाले हैं गाइस, मतलब उनकी सैडनेस की कोई सीमा नहीं है, इतना ज़्यादा सैड वो आज रात रहने वाले हैं। और उनको ऐसा भी लगेगा कि कोई और ही है जो आपके रिश्ते को तोड़ने के पीछे लगा है, ठीक है। और क्या है, दी फुल, उनको इस, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो कोई भी टेंशन हुआ है आप दोनों के बीच में, दी टावर की एनर्जी जो यहाँ पर आई है, तो आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा ऐसा फील होगा कि इस रिश्ते की एक न्यू बिगनिंग करनी चाहिए, लेकिन उनको रिस्क ही लगेगा, उनको लगेगा कि नहीं टेंशन तो बहुत है, ठीक, लेकिन वो कोशिश किए बिना रहेंगे नहीं, ठीक है। ये New moon का असर इस रिश्ते पर है कि वो आपकी तरफ खींचे चले आएंगे। बहुत टेंशन हो सकता है, झगड़े हो सकते हैं, लेकिन वो आएंगे ज़रूर, ये बात यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग कोई एक्शन आपके पर्सन लेने वाले हैं कि जो सब कुछ बदल देगा, ठीक है। वो चाहे कुछ टेंशन हो सकता है, लेकिन ठीक है ना, मैं तो कहती हूँ कि कुछ ना होने से कुछ होना अच्छा है, तो कुछ स्ट्रॉन्ग एक्शन आपके पर्सन ले सकते हैं। जो द मून का कार्ड बता रहा है यहाँ पर कि आपके पर्सन का इंट्यूशन पावर इस इंसान को पुश करेगा कि तुम्हें उसके लिए कुछ करना चाहिए, तुम्हें उसके लिए एक्शन लेना चाहिए, उसकी कोई गलती नहीं थी फिर भी तुमने उसको बहुत दुख दिया है, दी टावर की एनर्जी बता रही है, ठीक है। तो इस इंसान का इंट्यूशन पावर इस इंसान को बहुत ज़्यादा पुश कर सकता है, क्योंकि मून की ही एनर्जी है ये भी, ठीक है। तो ये हो सकता है गाइस कि इसको एक पुश मिले, ठीक है। और दी मून की एनर्जी ये भी बता रही है कि इस इंसान का इंट्यूशन पावर इस New moon में बहुत स्ट्रांग रहने वाला है और बहुत प्योर रहने वाला है, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि दी फुल के जो एनर्जी यहाँ पर बता रही कि कुछ टेंशन हो सकता है, रिस्क हो सकती है, तो कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना यहाँ पर ज़रूरी दिखाई दे रहा है, ठीक है। आपके पर्सन के लिए है ये, उनको कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत है। आपने तो बहुत कुछ कर लिया है उस इंसान के लिए कॉम्प्रोमाइज़, अब उसकी बारी है। कल परसों कुछ ना कुछ ऐसा डिसीजन, कोई मैसेज, कोई कॉल आपको रिसीव हो सकता है कि जिसमें वो कुछ बोले, वो अपने दिल की बात रख सकते हैं, ठीक है।
और फिर आपका विश्वास भी नहीं होगा, आपको ऐसा लगेगा कि ये झूठ है, ये इंसान झूठ बोल रहा है, लेकिन वो इंसान ऐसे कुछ बात करेगा कि मतलब सब कुछ चेंज होने वाला है इस रिश्ते में, ठीक है। तो आपको प्रिपेयर रहना है। अगर ऐसी कुछ बातें हैं जो आप दोनों के बीच में हुई है, मनमुटाव हुए हैं, तो उसको लेकर भी कुछ चर्चा हो सकती है। दी टावर की एनर्जी है, कुछ प्रॉब्लम का सामना भी आपको करना पड़ सकता है, तो रेडी रहना है। लेकिन मुझे लगता है कि ये होना चाहिए, कुछ चीज़ें तो क्लियर हो जाए, कुछ पता तो चले आपको कि इंसान चाहता क्या है। मैं आपको डराने की कोशिश नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ आपको बता रही हूँ कि ऐसे कुछ बातें हैं जो आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है। और मुझे ऐसा भी लगता है कि इस रिश्ते में पास्ट में बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, बहुत ज़्यादा हुई है, कम नहीं है, ठीक है। और इस इंसान को ही ज़्यादा हुई है। देखते हैं मूनोलॉजी कार्ड से, ठीक है। ओके, देखते हैं इस डेक से। ओके, तो यहाँ पर है what do you need to release, ठीक है, क्या रिलीज़ करने की आवश्यकता है। देखो, मुझे तो लगा ही था कि इस इंसान के अंदर ना घमंड बहुत ज़्यादा है, बहुत ईगो है, इसकी वजह से भी बहुत प्रॉब्लम हुए हैं। और आपके पर्सन अब इस बात पर सोचेंगे, इस New moon में इस इंसान को ये अकल आएगी कि उसको घमंड करके कुछ भी हासिल नहीं कर पाएगा वो, तो उसको अपना घमंड, अपना ईगो साइड में रखना पड़ेगा, ठीक है। वाओ, अब और क्या बोले, देख रहे हो, न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है और ऊपर से लिब्रा है। जस्टिस होगा आपके साथ इस New moon में, कोई तो ऐसी बात होने वाली है कि जो आपके फेवर में होगी, जिससे आपको जस्टिस मिलेगा गाइज, क्योंकि आपके पर्सन को ये एक बात समझ में आ रही है कि वो घमंड करता रहा, ठीक है। इस New moon में इस इंसान को ये एक बात समझ में आएगी कि उसका ईगो ही यहाँ पर भारी हो रहा था आपके ऊपर। लीवो राशि है, लिब्रा है यहाँ पर, ठीक है। तो इस इंसान को जो ये समझ में आएगा कि उसको अपनी ईगो की वजह से ये सब कुछ ख़राब किया है, और ये इंसान झुक जाएगा, ठीक है। उसको समझ में आएगा कि उसको क्या रिलीज़ करने की आवश्यकता है, वो क्या रिलीज़ करेगी, ये रिश्ता अच्छा हो सकता है। और बहुत beautiful card, a new romantic cycle begins. इससे खूबसूरत कार्ड और क्या हो सकता है New moon के लिए। बहुत ब्यूटीफुल, आपको जस्टिस मिलने वाला है। और ये जो भी डर थे इस इंसान के मन में, स्कॉर्पियो राशि है, लिब्रा है, लिवो है, ठीक है, तो इस इंसान के मन में जो भी डर थे, ठीक है, अब तक जिस डर में इंसान जी रहा था वो सारे डर ये इस इंसान के निकल जाएंगे, ठीक है। एक बोल्ड एनर्जी में भी आपके पर्सन आ सकते हैं, ठीक है। तो ये बात है। अब देखते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है, आपको यूनिवर्स क्या बताना चाहते हैं। देखो, यूनिवर्स आपको क्या कहते हैं कि यूनिवर्स की ब्लेसिंग है आपके साथ, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, जो भी होगा उसमें आपकी ही भलाई होगी, ठीक है। तो डरना नहीं है आपको, बिल्कुल भी डरना नहीं है।
नंबर ट्वेंटी टू कुछ खास हो सकता है आपके लिए। देखो गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत ज़्यादा ऐसा ही सोचते हो कि इंसान आपके डेस्टिनी में नहीं है, ये नसीब में नहीं है, भाग्य आपको साथ नहीं देता है। ऐसे नेगेटिव ख्याल अगर आपके मन में आते हैं तो यूनिवर्स कहते हैं कि आप जैसा सोचोगे वैसे ही तो होगा, तो क्यों सोचना है आपको नेगेटिव। नंबर सेवनटीन कुछ खास हो सकता है। इस डर से निकल जाओ, ऐसा नेगेटिव सोचना बंद कर दो कि आपके डेस्टिनी में नहीं है, ये नहीं आएगा, ये नहीं मिलेगा, ये ऐसा है, ये वैसा है। ये नेगेटिव सोच निकाल दो अपने दिमाग से और इसको इमेजिन करना स्टार्ट कर दो। लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अप्लाई करना स्टार्ट कर दो, विजुअलाइज करो। इमेजिनेशन बहुत बड़ी पावर है। तो नंबर ट्वेंटी कुछ खास हो सकता है आपके लिए। तो आपको यूनिवर्स कहते हैं कि ये जो नेगेटिव थॉट्स है इसमें से निकलो और पॉजिटिव सोच के साथ इसको इमेजिन करो। जो जैसा आप ज़िंदगी चाहते हो, जिस तरह से आप इस इंसान के साथ रहना चाहते हो, उसको पहले ही आपको इमेजिन करना है, ठीक है, जैसे कि वो सब कुछ हो चुका है, ठीक है। कुछ सच्चाई देखो, मैंने पहले भी यहाँ पर बोला था द टावर की एनर्जी जो आई थी, यहाँ पर भी सेम एनर्जी है। तो गाइज आपको यूनिवर्स की तरफ से भी यही गाइडेंस है कि कुछ सच्चाई आपके सामने आ सकती है, कुछ ऐसा कड़वा सच भी आपके सामने आ सकता है जिसका सामना आपको करना पड़ सकता है, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन भी है इस रिश्ते में, बहुत पॉजिटिव चेंजेस भी हैं और कुछ कड़वी सच्चाई भी आपके सामने आ सकती है। तो आपको अलर्ट रहना है और पूरी हिम्मत के साथ सामना करना है, ठीक है। डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, जो भी होगा उसमें आपकी ही भलाई होगी, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।